जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फरवरी माह के पहले दो दिनों के तुला राशि फल के बारे में। एक फरवरी और दो फरवरी का दिन आपके लिए कैसा रहेगा? इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी? कौन सा ग्रह आपके किस भाव में होगा? और इस महीने की शुरुआत आपके लिए किस तरह की लेकर आएगा? योगों का प्रभाव, ग्रहों का प्रभाव, इनका प्रभाव दिनचर्या पर कैसे होगा? शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, नौकरी, दुकान, हर चीज की बात करेंगे विस्तार से। तो आगे बढ़ने से पहले छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। एक फरवरी का दिन, ये मंगलवार का दिन है और ये कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है जो कि सुबह ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगी। अगर तिथि के हिसाब से देखें तो अमावस्या तिथि एक फरवरी के दिन है, बाकी कुछ जगहों पर इकतीस जनवरी को भी मनाई जाएगी। श्रवण नक्षत्र रहेगा इस दिन और व्यतिपात नाम का योग बनेगा। चंद्रमा की स्थिति सुबह तक मकर राशि में है, उसके बाद चंद्रमा आ जाएँगे कुंभ राशि में। कुंभ राशि में पहले से गुरु बृहस्पति विराजमान है तो गजकेसरी योग भी बन जाएगा। सूर्य मकर राशि में है और शनि भी मकर राशि में है और बुध भी मकर राशि में है। तीन तीन ग्रह एक साथ बैठे हुए हैं मकर राशि में, श्रवण नक्षत्र में है और अभिजीत मुहूर्त होगा दोपहर बारह बजकर तेरह मिनट से बारह बजकर सत्तावन मिनट तक। अब ये मौनी अमावस्या का दिन तो है ही, और दो फरवरी की अगर हम बात करें तो शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि सुबह साढ़े आठ बजे तक वरियान नाम का योग रहेगा। घनिष्ठ नक्षत्र है, बुधवार का दिन है। चंद्रमा कुंभ राशि में है, गजकेसरी योग बना रहे हैं गुरु के साथ मिलकर। सूर्य त्रिग्रह योग बना रहे हैं मकर राशि में शनि और बुध के साथ मिलकर, और बुधादित्य योग भी बना रहे हैं। अभिजीत मुहूर्त कोई नहीं है, लेकिन दो फरवरी से गुप्त नवरात्रि की शुरुआत हो रही है जो कि तंत्र मंत्र की सिद्धि के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दिन माने जाते हैं। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। तो पहले बात करेंगे एक फरवरी के बारे में। एक फरवरी जैसा कि कहा मौनी अमावस्या का दिन है और साथ में गजकेसरी योग भी बन रहा है गुरु और चंद्र के एक साथ होने से। अब गुरु और चंद्र दोनों कुंभ राशि में हैं, तो तुला राशि वाले जातकों के लिए इस समय अपने बेकार के तनाव को दूर करें, जो चिंताएँ हैं उनको जिंदा दिली से दूर करने का प्रयास करें, क्योंकि ये जो ऐसी जो चिंताएँ होती हैं ना और जो तनाव होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो जेन्युइन होते हैं, कुछ तनाव ऐसे होते हैं जिनको हम जबरदस्ती ले लेते हैं, तो ये आपकी जिंदगी का रस निचोड़कर आपको पूरी तरह से चूस लेते हैं। इसीलिए अपने आप को मोटिवेट करें, अपने आप को ऐसी चीजों से बाहर निकालने की कोशिश करें। भलाई इसी में है, इन चीजों को जितना दूर हो सके किसी भी तरीके से उतना दूर करने की कोशिश करें।
अब आज के दिन जो है, इस राशि के लोगों को अपनी संतान की वजह से ऐसी स्थितियाँ, लाभ की स्थितियाँ निर्मित होती हुई दिखाई दे रही हैं कि आर्थिक लाभ आपको हो सकता है और इससे आपको काफ़ी खुशी भी होने वाली है। आज के दिन बिना कुछ खास किए आप लोगों का ध्यान बड़ी आसानी से अपनी तरफ़ आकर्षित करने में कामयाबी हासिल करेंगे और ये आपके लिए एक बड़ा प्लस पॉइंट साबित हो सकती है अपनी बातों को दूसरों तक पहुँचाने में। कार्यक्षेत्र में खुद को बहुत खास महसूस करेंगे। कुछ ऐसी गतिविधियाँ, कुछ ऐसे एहसास आपको होंगे कि आप अपने आप ही कहते हैं ना कि अंदर से मन प्रसन्न है तो वो चेहरे पर आ रहा है, वैसी ही स्थिति आपके साथ होंगी। कई काम को छोड़कर तो अपने पसंदीदा कामों में आप समय बिताने वाले हैं। काम कुछ ज़्यादा भी रहेगा। देखिए, सप्ताह की शुरुआत है तो काम का प्रेशर भी ज़्यादा रह सकता है सौ, और आपकी जो जीवन साथी है वो भी आपको किसी तरह का सरप्राइज आज देने वाला है। खुद को अपने जीवन में काफ़ी महत्वपूर्ण आप समझेंगे और ये दिन आपके लिए काफ़ी अनुकूल रहने वाला है। वैसे मौनी अमावस्या का दिन है, इस दिन आप, आप पीपल की पूजा ज़रूर करें। उनके पास, पीपल के पेड़ के पास एक सरसों के तेल का दीपक ज़रूर जलाएँ और साथ में अपने पितरों को भी ज़रूर याद करें। ज़िंदगी के प्रति आपका जो नज़रिया है बहुत ही सकारात्मक होगा। अपने परिवार, काम और प्यार से संबंधित सभी चीज़ों पर ध्यान देंगे। अपने भविष्य को लेकर बड़े अच्छे मूड में रहेंगे। इससे दूसरे लोग भी आपके काम से और आपसे प्रभावित हो सकते हैं। अपनी सकारात्मकता का प्रयोग अपनी और दूसरों की ज़िंदगी में खुशियाँ लाने के लिए करेंगे, जो एक बड़ा प्लस पॉइंट होने वाला है। आपकी जो वाक चतुरता है, बोलने की जो आपकी एक कला है, उसकी वजह से कुछ लोगों को काफ़ी अच्छा फ़ायदा होने वाला है। देखिए, तुला राशि के जातक अगर आप ये अपनी राशि का आइकन देखें तो एक तराजू का आइकन होता है जो हर चीज़ को तोल कर करती है। बैलेंस बनाना इनको बहुत अच्छे से आता है। तो यही, और इनकी जो चतुराई होती है, वाक पटुता बहुत अच्छी होती है इनकी, क्योंकि शुक्र की राशि है। तो हमेशा से ही ये लोग शब्दों में खेलने में माहिर होते हैं और ये आपकी जो एक स्थिति है ये काफ़ी मायने रखती है। हँसी मजाक की आदत है जो व्यक्तिगत तौर पर भी और व्यावसायिक तौर पर भी हर क्षेत्र में आपके लिए कामयाबी देने वाली है। आज ऑफिस में कोई बहुत ही सम्मानीय काम करने का मौका मिल सकता है, जिससे आपका सम्मान तो बढ़ेगा ही, आपका रुतबा भी बढ़ेगा। अप्रत्याशित धन की प्राप्ति का योग भी बना हुआ है। दोनों दिनों में से एक दिन तो अप्रत्याशित धन की प्राप्ति होगी ही होगी और ये आमदनी नगद रूप में हो सकती है और या फिर कोई प्रोत्साहन राशि हो सकती है, कोई नई योजना हो सकती है जिससे धन प्राप्ति होने वाली है। तो भाग्य का पूरा सपोर्ट रहने वाला है, पूरी तरह से भाग्य भी इसमें शामिल होगा। अब पैतृक संपत्ति भी हो सकती है, यानी किसी ना किसी वजह से कोई ना कोई धन आपको जरूर मिलने वाला है।
एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, इस संपत्ति को बैंक में जमा करें, निकट भविष्य में आ, काम आए इस तरह से इसको आप सिक्योर करके रखें, खर्च ना करें। बस ये छोटी सी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब दो फरवरी की बात कर लेते हैं। दो फरवरी गुप्त नवरात्रि शुरू हो रहे हैं। शुक्र की राशि है तुला राशि और शुक्र माँ लक्ष्मी के उपासक हैं। माँ दुर्गा की आराधना करने का ये मन दिन है। तो दो फरवरी की सुबह को आप दुर्गा चालीसा का पाठ जरूर करें। अपनी शुरुआत बहुत अच्छे तरीके से आप करेंगे तो अच्छा रहेगा। इस दिन भी गजकेसरी योग बना हुआ है। देखिए, गजकेसरी योग पैसे की आवक बढ़ाने वाला योग ही होता है। तो निजी क्षेत्र में उन्नति का माहौल दिखाई दे रहा है। अगर आप बाहर से काम कर रहे हैं तो आज कोई बड़ी खबर मिल सकती है, आर्थिक लाभ की बातें हो सकती हैं, तो इसका सकारात्मक विकास का भरपूर लाभ उठाएँगे। दिन आज का बहुत शुभ है। भले ही धन की आवक बहुत ज्यादा आज के दिन नहीं होगी, लेकिन प्राप्तियाँ जो हैं वो संभव हैं। कठिन मेहनत जो कर रहे हैं उसके परिणाम आपके समक्ष होंगे। ये समय आपके लिए, आपकी भागीदारी के लिए बहुत शुभ होने वाला है। पार्टनर के साथ कहीं बाहर जा सकते हैं, अपने से ज्यादा उम्र वाले किसी इंसान की तरफ भी आकर्षित हो सकते हैं। और जो अविवाहित जातक हैं वो शादी के प्रपोजल के लिए तैयार रहें, शादी का प्रपोजल मिल सकता है जो विवाह के योग्य हैं। पति पत्नी के लिए भी आज जो दिन है वो काफी अच्छा रहेगा। और देखिए, कुछ भी आज जैसे भी आपका रिश्ता है तो ये रिश्ता बड़ा ही सुखद रिश्ता आपके लिए रहने वाला है। सुख की प्राप्ति होगी। बस किसी छोटी छोटी बातों को लेकर विवाद स्थिति ना खड़े करें, इस चीज का जरूर ध्यान रखें। स्टूडेंट्स की बात करें तो दोनों ही दिन स्टूडेंट्स के लिए अच्छे बने हुए हैं। आप बड़े फोकस्ड रहेंगे अपनी पढ़ाई को लेकर और ध्यान भी देंगे। खुद से ही अंदर से ये भावना होगी कि आप कुछ करना चाहते हैं। तो कुल मिलाकर दोनों दिन बहुत अच्छे हैं, अच्छे से व्यतीत करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।